सोशल मीडिया पर कौन बनेगा करोड़ पती से जुड़ा एक वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है? वीडियो में अमिताब बच्चन सामने बैटे कंटेस्टेंट से उजयन इस्थित महाकाल लोग से जुड़ा एक सवाल पूछते दिखते हैं दावा किया गया है कि यह सवाल साड़े साथ करोड़ रुपए का था सवाल था कि उजयन में स्थित महाकाल लोग किस सरकार की देन हैं? विकल्प के रूप में चार उत्तर भी थे कंटेस्टेंट विकल्प को चुनता है और साड़े साथ करोड़ रुपए की रकाम हार जाता है वहीं अमताब बच्चन सवाल का सही जबाब सी कमलाद सरकार बताते नजर आते हैं सोशल मीडिया पर जम कर वायरल हो रही 24 सेकेंड की इस क्लिप को शेर करने वाले यूजर्स दावा कर रहे हैं कि कंटेस्टेंट के साड़े साथ करोड रुपए इसलिए डूप गए क्योंकि वो जूटे परचार कर शिकार हुआ था भोपाल कॉंग्रेस के वेरिफाइड एक्स अकाउंट पर इस वायरल क्लिप को शेर करते हुए एक ट्विट किया गया था यह जूटे परचार की कीमत है जो आप चुकाते हैं कमलाद सरकार ने 2019 में उज्जयन में महाकाल कोरिडोर बनाया है कुछ ऐसे ही ट्विट्स अन्वेरिफाइड एक्स यूजर्स द्वारा भी किया गये हैं जैने आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वाइरल हो रही इस वीडियो की जब परताल की गई असल में वाइरल होते इस वीडियो में मिताब बच्चन कंटेस्टेंड को सास्वत गोयल के नाम से बुलाते हैं हमने 700 गोयल केबीसी कीवर्ड को जब यूटूब पर सर्च किया तो पहला ही वीडियो हमें केबीसी के चवुद में सीजन का मिला जिसमें 700 होट सीट पर मिताब बच्चन के सामने बैठे थे वीडियो पूर देखने के समय इसके एक घंटे 11 मिनिट और 34 सेकेंड हिस्से में अमताब बच्चन द्वारा सारे 700 रुपय का सवाल पूछा गया है जो 77 सवाल दिखाई देता है सवाल असल में यह था कि किस ब्रिटिस सेन टुकडी को प्राइमिस इन इंडिस आदर्स वाक दिया गया था क्योंकि वह भारत में तैनात होने वाली पहली टुकडी थी इसके भी चार ओप्सन थे कंटेस्टेंट सास्वत गोयल एक तार्समा रेजिमेंट और फुट को चुनते हैं हाला कि यह जवाब गलत था इस सवाल का सही जवाब था किस सरकार की देने नहीं मिला इस पष्ट है कि यह सवाल एडिट करके वीडियो में लगाया है जबकि मूल वीडियो में ऐसा कोई भी सवाल कंटेस्टेंट से पूछा ही नहीं गया ऐसे में वाइरल वीडियो को लेकर किया जा रहा दावा पूरी तरह गलत है